students तो अब करने वाले हैं मंत्रा भाग दो, हिंदी कक्षा बारहवीं का। चैप्टर नंबर है हमारा टेन, रामचंद्रिका। रामचंद्र चंद्रिका को आज हम पढ़ने वाले हैं, इसकी आपको summary स्टार्ट करके बताएँगे। तो आइए करते हैं चैप्टर को स्टार्ट। इनके जो राइटर हैं उनका नाम है केशव दास। केशव दास का जन्म जो हुआ था वो हम आपको पहले बताएँगे। केशव दास का पूरा नाम केशव दास मिश्रा था। केशव दास जो है वो हिंदी रीतिकाल के प्रसिद्ध कवियों में से एक थे। रीतिकाल में उनका रस कवियों में काफ़ी रूप में जाना जाता है। केशवदास का जन्म बातवा नदी के तट पर 1555 में आछोरा नगर में हुआ था, ओरछा नगर में हुआ था। कवि केशवदास ने काफ़ी सारे विषयों में ज्ञान रखने वाले व्यक्ति हैं। इनके विषय में कहा जाता है कि कोई भी विषय ऐसा नहीं है जिससे वह परिचित नहीं है। ऐसे कोई भी विषय नहीं है जिसके बारे में इनको ज्ञान प्राप्त ना हो। साहित्य से लेकर संगीत, धर्मशास्त्र तथा राजनीति तक ज्योतिषी के लेकर विज्ञान की हर चीज़ का ज्ञान उन्हें था। शायद इन्हीं सभी विषयों के कारण आज भी वह लोकप्रिय हैं। रामचंद्र चंद्रिका कविता का सारांश। तो अभी हम स्टार्ट करते हैं, कविता के मुख्य पहलू आपको बताते हैं। प्रस्तुत कविता में केशव दास जी की प्रसिद्ध रचना रामचंद्र चंद्रिका का अंश से लिया गया है। इस कविता के तीन भागों में विभाजित किया है। पहले भाग में उन्होंने माँ सरस्वती की महिमा का मन मोह लेने वाला वर्णन किया है। दूसरे भाग में उन्होंने यानी सेवैया तथा पंचवटी का सुदर्शन वर्णन किया है। तीसरे भाग में उन्होंने रामचंद्र के कुछ गुणों का वर्णन किया है, जो रावण की पत्नी मंदोदरी ने स्वयं किया है। रामचंद्र चंद्रिका कविता की व्याख्या। यहाँ पे जो रामचंद्र है, उनकी कविता स्टार्ट हो जाती है। बानी जग रानी की उदारता बखानी, जाई ऐसी मति उदित, उदार कौन है भई। देवता प्रसिद्ध सिद्ध ऋषि राज, तप बंद कही कही। हरे सब कही न काहू लाई, भावी भूत वर्तमान जगत बखानत है। कोसो दास कहू, हु न बखानी कहू पे गई। पति चेवे, पति बने चार मुखे, पूत बने पंच मुखे, नाती बने षष्ठ मुखे, तदपि नई नई। अब यहाँ पे जो कवि है वो कहना चाहता है, कविता में माँ सरस्वती की वंदना की गई है, जिसमें कवि केशवदास जी माँ सरस्वती के वैभव, सौंदर्य तथा उनके गुणों के विषय में हमें बताने का प्रयास करते हैं। जब भी कोई सुबह या कोई शुभ कार्य आरंभ करते हैं तो उससे पहले सरस्वती माँ की पूजा करी जाती है तथा अर्चना करी जाती है। ठीक उसी प्रकार केशव जी जो है अपनी कविता की शुरुआत करने से पहले सरस्वती माँ की वंदना स्तुति करना जरूरी समझते हैं। तभी तो उन्होंने कविता की शुरुआत में सरस्वती जी की वंदना को लिखकर शुरू किया है। कवि कहते हैं कि सरस्वती के वैभव, सौंदर्य इत्यादि का इस्तेमाल करने से इसको बोलने के द्वारा हम शब्दों के माध्यम से वर्णन करना संभव नहीं करते।
कवि यह बताना चाहते हैं कि देवता, ऋषि गुण, तपस्वी सभी लोग मिलकर माँ सरस्वती की प्रशंसा करने का बहुत बार प्रयास कर चुके हैं, मगर कोई भी उनकी प्रशंसा में व्यापक गुणों तथा सौंदर्य का वर्णन शब्दों में माध्यम से नहीं कर पाए हैं। आगे केशव जी बताते हैं, दस ही ये वह व्यक्ति हैं जिन्होंने आज तक कभी ना कभी व्यक्ति माँ सरस्वती की महिमा का गुणगान कर पाया है, ना ही कर पाएगा और ना ही वर्तमान में कोई कर रहा है। कवि केशवदास अंतिम पंक्तियों में बताते हैं, माँ सरस्वती की महिमा का व्याख्यान तथा उनके चार मुख वाले पति यानी ब्रह्मा नहीं कर पाए, पंचमुख वाले उनके ज्ञानी भगवान शिव भी उनकी महिमा का गुणगान नहीं कर पाए और छह मुख वाले कार्तिक उनकी महिमा का गुणगान नहीं कर पाए। तो फिर पृथ्वी में रहने वाला ऐसा कोई नहीं है जो सरस्वती के गुणों का व्याख्यान कर पाए, क्योंकि शब्द कम पड़ जाएँगे तथा बिना शब्द के उन्हें व्यक्त करना आसान नहीं होता। सब जाति फटी दुखी की दुपटी कपटी न रहे जग एक घड़ी, निर्घटी रुचि घटी तथा हूँ घटी, जग जीवन जीतन की छूटी टटी। अध ओज की बेरी कटी, बिकटी निकटी प्रकटी गुरु ज्ञान घटी, चहु ओइन नाचती मुनघटी, गुण घूर जटी वन पंचवटी। पंचवटी इसमें यहाँ पे उन्होंने वर्णन किया है। लक्ष्मण ने उन भाग में कवि को पंचवटी की सुंदरता का वर्णन करते हैं। कविता में इसका अंश लक्ष्मण एवं उर्मिला के मध्य पंचवटी के सुंदर सुंदर गुणों के विषय में चर्चा करते हुए दोनों के मध्य में संवाद होता है। तो हम पढ़ेंगे लक्ष्मण और उनकी जो पत्नी है उर्मिला, उनके बीच में क्या संवाद होते हैं। लक्ष्मण जी कहते हैं कि पंचवटी जिस स्थान पर स्थित है वह स्थान इतना शुद्ध व शांत है कि वहाँ पर याद की गई तथा दुखी दुखी व्यक्ति भी कहा जाता है। और अगर कोई दुखी व्यक्ति भी वहाँ पर जाए तो उसका मन भी शांत हो जाता है और मन की व्यथा खत्म हो जाती है तथा वह अच्छा महसूस करने लगता है। इतना ही नहीं, जब कोई छल कपट करता है तो जिसके मन में छल कपट हो वो भी शांत हो जाता है। और अगर कोई ऐसा व्यक्ति पंचवटी पहुँच जाए तो उसके मन से छल कपट इतना दूर हो जाता है कि वह एक अच्छा व्यक्ति बन जाता है। इतना ही नहीं, पंचवटी के समक्ष आते ही हर व्यक्ति के मन में मौत से लेकर भय होता है, वह चला जाता है एवं संसार के प्रति हर व्यक्ति को मोह माया क्षण भर में खत्म हो जाती है। व्यक्ति की इच्छाएँ, आशाएँ, बाधाएँ और सब कुछ उसी स्थान पर आकर खत्म हो जाती है।
आगे जो कवि हैं वो बताते हैं, कवि केशव दास जी अपनी इन पंक्तियों में उर्षण तथा लक्ष्मण उर्मिला जी से कहते हैं, पंचवटी एक ऐसा स्थान है जहाँ पर हर व्यक्ति को गुरु मिलता है, जिसके समक्ष जाते ही वह सब कुछ भूल जाता है और गुरु ज्ञान को पाने के लिए अपनी मोह माया तथा छल कपट इच्छा अभिलाषा सब त्याग करने के तैयार हो जाता है। गुरु रूपी ज्ञान के सागर को खुद से डूबा तथा हमेशा हमेशा के लिए वह अपनी स्थान पर रहना चाहता है। अंतिम पंक्तियों में कवि यह बताना चाहते हैं कि जिस प्रकार शिव भगवान अपनी जटाओं में समाहित होते हैं तथा उसी प्रकार पंचवटी में आकर व्यक्तियों के कुछ दुख दर्द और छल कपट जो है भूल जाते हैं तथा अपने पापों की मुक्ति पा लेते हैं और हमेशा हमेशा के लिए पंचवटी में रहकर आगे जीवन बिताने की सोचते हैं। सिंधु तरियो उनको बनरा, तुम पे धनु रेखा गई ना तारी, बधाई बधात ना हो बनियो तथा बधीरी बध के बाट करी, श्री रघुनाथ प्रताप की बात तुम दसकंठ न जान परी, तेलनी तेलनु पूछी जरी नजर जरी लई जराई जरी। अंगद और यहाँ पे जो रामचंद्र का वर्णन किया गया है, इन पंक्तियों में अब संवाद करा गया है रावण और अंगद के बीच में, जिन्होंने उसमें कुछ वर्णन किया है। अंगद रामचरण के गुणों की बखान करते हुए रावण को कुछ बताते हैं तथा सीता मैया को लौटाने की बात का वर्णन करते हैं। अंगद कहते हैं, भगवान राम का दूत हूँ, यानी मैं भगवान समुद्र पार करके यहाँ तक पहुँचा हूँ। मगर रावण इतने शक्तिशाली होकर भी लक्ष्मण द्वारा खींची गई रेखा को पार नहीं कर सके। अंगद कहते हैं कि रावण ने राम के दूत हनुमान को बांधने की कोशिश करना, मगर बांध नहीं सके। वहीं दूसरी ओर उनके दूत से मिलकर वह पुल बांध लिया। अंगद आगे कहते हैं कि दशासन इतना सब कुछ देखने के बावजूद भी अज्ञान हो राम की शक्तियों से तथा इनकी शक्तियों के विषय में तुम्हें अभी ज्ञान नहीं है। अंत में अंगद रावण को कहते हैं कि रावण, तुम हो अपने हनुमान की पूंछ में कपड़ा बांधकर उसे पूंछ से आग लगाना जलाना चाहते थे, मगर न वह राम का दूत है हनुमान जला, न उसकी पूंछ जली और न कुछ जला, तो तुम्हारे सीने की लंका जली। वो बोलते हैं कि तुम्हारा जो सोने की लंका है वही जल के सारी भस्म हो गई थी। तो यहाँ पर जो आपका चैप्टर नंबर है रामचंद्र चंद्रिका भी खत्म हो जाता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करते हुए जाना। अभी के लिए इतना ही। सी यू, थैंक यू.